नमस्कार फ्रेंड्स, देखिए परीक्षा बहुत करीब है, इसलिए हम लोग बहुत गहराई में बात नहीं करेंगे। हम लोग सिर्फ उन बिंदुओं पे बात करेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में हम लोग पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में बात कर रहे हैं। सारी पंचवर्षीय योजनाएं एक दृष्टि में, ठीक है, ताकि बहुत कम समय में हम सारी पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में एक क्विक revision कर सकें। तो भारत में उदारीकरण जो था वो उन्नीस सौ बानवे से लागू हुआ था। उसके पहले की कितनी योजनाएं थी उसके बारे में बात करते हैं। देखिए पहली पंचवर्षीय योजना जो थी ये 1951 से 56 तक चली थी। इसमें कृषि को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का आरंभ किया गया और 2.1 लक्षित वृद्धि दर मतलब कि हासिल करने के लिए कहा गया था। तो मतलब लेकिन प्राप्ति कितनी हुई थी, 3.6, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी वो उन्नीस सौ इक्यावन से लेके सॉरी 1956 से लेके 1961 तक रही। इसे महालनोबिस योजना भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट कई बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा कि दूसरी पंचवर्षीय योजना को महालनोबिस योजना कहा गया है क्योंकि ये पीसी महालनोबिस द्वारा विकसित चार क्षेत्र क्षेत्रीय मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। राउरकेला में उड़ीसा, भिलाई छत्तीसगढ़ तथा दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में इस्पात संयंत्रों की स्थापना की गई। आधारभूत और भारी उद्योगों पर जोर दिया गया और इस पंचवर्षीय योजना में तीव्र औद्योगिकरण का लक्ष्य रखा गया, ठीक है। आगे देखते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना, ये 1961 से लेके उन्नीस सौ छियासठ के बीच में थी। देखिए ये पंचवर्षीय, ये जो पंचवर्षीय योजना थी ये भारत चीन युद्ध जो कि उन्नीस सौ बासठ में हुआ, भारत पाक युद्ध जो कि उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ तथा उन्नीस सौ पैंसठ और छियासठ के सूखे के कारण बहुत हद तक सफल नहीं रही, ठीक है। इसके बाद उन्नीस सौ छियासठ से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक तीन वार्षिक योजनाएं बनी और इसमें पंचवर्षीय योजनाओं का अवकाश रहा, ठीक है। आगे देखते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना बनाई गई उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके चौहत्तर के बीच में। इसे गाडगिल योजना कहा गया क्योंकि इसकी इस योजना के जो बनाने वाले थे, जो प्रारूप जिन्होंने दिया वो एम एस गाडगिल और एम एस गाडगिल थे, ठीक है। इस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। प्रश्न आता है कि किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, तो आप बताएंगे चौथी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। M R T P act लाया गया 1969 में, परिवार नियोजन कार्यक्रम का शुरुआत किया गया। तो एक तरह से देखा जाए तो परीक्षा की दृष्टि से चौथी पंचवर्षीय योजना काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसे गाडगिल योजना कहते हैं। पहले ये याद रखिए, चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया और परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत भी इसी योजना के, के समय में हुई थी। पांचवी पंचवर्षीय योजना के बारे में बात करते हैं, 1974 से 1979 तक गरीबी हटाओ और आत्म आत्मनिर्भरता इस योजना के मुख्य उद्देश्य रहे। लक्षित विकास दर जो था वह चार दशमलव चार प्रतिशत था, लेकिन हासिल हुआ था अधिक चार दशमलव आठ प्रतिशत। आगे देखते हैं छठी पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना 1980 से लेके उन्नीस सौ पचासी तक।
इसमें अर्थव्यवस्था को के आधुनिकीकरण पर जोर दिया गया, गरीबी निर्देशांक बना, ये निश्चित किया गया कि इतनी कैलोरी से कम प्राप्त करने वाला गांव का आदमी और इतनी कैलोरी से कम प्राप्त करने वाला शहर का आदमी वो गरीब कहलाएगा। गरीबी रेखा का निर्धारण हुआ। तो याद रखिएगा कि गरीबी रेखा का निर्धारण सबसे पहले जो है छठी पंचवर्षीय योजना 1980 से 1985 के बीच में किया गया था। ठीक, सातवीं पंचवर्षीय योजना ये देख लेते हैं, 1985 से 1990 के बीच में लक्षित विकास दर था पाँच प्रतिशत और प्राप्ति हुई छः प्रतिशत। परीक्षा की दृष्टि से ज़्यादा महत्वपूर्ण ये नहीं है, फिर भी जान लीजिए। उसके बाद उदारीकरण लागू हो गया था भारत में उन्नीस सौ बानवे में। उसके बाद जो पंचवर्षीय योजना बनी वो आठवीं पंचवर्षीय योजना थी। इसमें इसे जो है जॉन डब्ल्यू मूलर मॉडल पर आधारित था, इसीलिए इसे मूलर पंचवर्षीय योजना भी कहते हैं। ठीक है, प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण कर दिया गया, मानव संसाधन विकास पर जोर दिया गया। मुख्य बात क्या है कि इसे मूलर मॉडल पर आधारित था। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि मूलर मॉडल पर आधारित कौन सी पंचवर्षीय योजना थी, तो आप बताएंगे आठवीं। नौवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में बात कर लेते हैं। ये उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 के बीच में रही। महिला योज मतलब कि महिला अंश योजना का इसमें प्रारंभ किया गया। ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं, दसवीं पंचवर्षीय योजना देखते हैं, 2002 से 2007 के बीच में समान क्षेत्रीय विकास का लक्ष्य। देखिए समय अगर आप लोग याद रखना चाहते हैं कि कौन सी मतलब कि पंचवर्षीय योजना किस समय में थी, तो आप इसको जो है जब आप पढ़ते थे ना उस समय से आप रिलेट कर लीजिए। जैसे कि <coughs> सॉरी 2002 से 2007 के बीच में आप कौन सी कक्षा में थे, तो याद रखिए कि जब मैं इस फला कक्षा में था, बारहवीं में था या बीए कर रहा था, तो उस समय जो देश में दसवीं पंचवर्षीय योजना लागू थी। इस तरीके से याद हो जाएगा ये। इसमें वृद्धि दर जो है सात दशमलव सात प्रतिशत हासिल की गई। उसके बाद बात करते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की। यह योजना 2007 से लेकर 2012 के बीच में रही। यूपीए का गवर्नमेंट था उस समय भारत में। आठ प्रतिशत विकास दर की प्राप्ति हुई। ठीक है, और बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो कि अभी चल ही रही है 2012 से लेकर 2017 के बीच में जीडीपी में आठ प्रतिशत वार्षिक दर से समृद्धि लक्ष्य जो है हासिल करने का लक्ष्य है। प्रजनन दर को घटाकर दो दशमलव एक करने का उद्देश्य रखा गया है। बाल लिंग अनुपात को 950 तक लाना है और चार प्रतिशत की दर से कृषि समृद्धि दर को हासिल करना है। फ्रेंड्स, हमने बहुत कम समय में सारी पंचवर्षीय योजनाओं को देख लिया। इससे इतर कोई भी प्रश्न नहीं आएगा। अगर कोई भी प्रश्न जो है पंचवर्षीय योजनाओं से पूछा जाएगा तो इसी वीडियो से पूछा जाएगा। हमारे डिस्कशन को ज्वाइन कर लीजिए, हमारे चैनल को इसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, चलते हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।